जब one of them is scalar matrix होगा क्या और बोथ scalar matrix होना पड़ेगा at least one at least one of them और एक था सेर आइगें वेलू है मैट्रिक्स का सपोज एक आइगें वेलू है लेम्डा 1 लेम्डा 2 लेम्डा 3 तो a plus a square इसका आइगें वेलू तो लेम्डा सब्सक्राइब करेगा हमेशा सबसे कम्यूट करेगा बहुत करना चाहिए अगर होता है तब होगा कि इसमें बहुत कुश्चन आया है यह ठीक है ठीक है चलिए थैंक्यू हाँ थोड़ा सर एक बार बोल दीजिए यह दोनों माईने के लिए कैसे प्पेर करना पड़ेगा अभी तक थोड़ा बहुत बाकी है मेरा अब गेट का गेट का कर रहे हो ना हां सर गेट जैम देंग सब्सक्राइब से चलिए करो अब बहुत करते हैं यह अब बाद में नेट का आपके साथ में करते रहे हो सब्सक्राइब killer बातने कोई बातने अब एक फोकस करो अच्छे से पी वाई की उसके लिबस एक जाम करो जिसकी आप सच में तियारी करना चाहते हो प्राइटी में रखके बागी कोस्टन सारे एकजाम करो उस सिल्बस के जयसे आपको गेट नेट जैम। तो आप एक को पहले मोस्ट इंपोर्टेन टिक करो और उसमें फोकर्स करो बाकी दोगी त्यारी सात्म में हो जाएगी हुआ सब्सें गेट का अम्ण लो अब ने फोकर्स किया तो गेट का जैम का तो प्राइटीम गेट का सिल्बस जंग पार्ट गेट में है तो jam के सारे question solve करो, gate के सारे question net के वो question solve करो जो get वाला syllabus का है only ये करो बस आप और त्यारी jam gate की साथ में net की हो जाएगा अब gate पे focus करो अभी gate जिसे jam का PYQ batch अभी चल रहा है एक एक year का discuss कर रहा हूँ next week से gate का भी ऐसे ही एक एक year का solve करते रहो jam PYQ को gate PYQ net जहां डिक्कत हो रहा है उसके theories पढ़ो उसके work करो कि क्यों question नहीं हो रहा है किसी बच्चे से इसका मतलब है कि उसको concept के लिए नहीं कई बच्चा के दा सार्ट थे ओड़ी सारा पढ़ लिया question होई नहीं रहा तो उसने से पढ़ा है उसको समझ नहीं आया अगर सच में किसी को समझ आ गया सारी theory तो सारे question उससे solve होगा अगर question solve नहीं हो रहा मतलब वो गलत फैमी में है कि उसको सारी theory आती है ये चीज़ है क्योंकि theory अगर सच में आ जाएगी समझ में तो सारे question होँगे उससे फिर ये है मौक टेस देने का क्या strategy है मौक टेस अभी आप solve करो मौक टेस में पहले PYQ test जो भी है एक बार वो solve कर लो so that आपका refresh हो जाएगा concept revise भी हो जाएगा उसमें ये भी पता चल जाएगा कौन से question आप में दिक्कत है अभी तो पहले वो test अभी अलड़ी 100 test अपलोड हो चुके है पोर्टल पे उसमें बहुत सारे PYQ तो आप वो PYQ वाले पहले निप्टा लो उसमें जो question फंस जाते वो discuss करो फिर non PYO focus करो अभी आपके gate exam 16 फरवरी को है अभी आज से exactly 90 days 92 days है राउंड तो आप अगर एक टेस्ट डेली करोगे ना तो 92 टेस्ट कर पाओगे gate exam तक और test 200 जादा अपलोड होगा 200 जाम का अपलोड होगा 20-25 गेट का होगा 20-25 नेट का होगा तो धाइसो टेस्ट अपलोड होगे पोर्टल पे तो धाइसो पोर्टल लगे तो बेंगे सारे करते जो किया गलती हुई उसको सीखो आप फिर अगले टेस्ट पर जाओ और जादा जादा कुस्संव करो और कुस्संव करने के दोड़ा जब आपको रेलाईज होता है कि यह टॉपिक की कोस्टन आप से नहीं हो रहा है तो मतलब उस टॉपिक में कुछ ऐसा concept जो आपको नहीं आते हैं तो वह वर्क रदना है उस पर ठीक है थैंक्यू सो मच से जी थैंक्यू ठीक है अपनी इस दोर कोशन बचा है तो है ना इस टॉप करें यह कुछ बुचना है यह ठीक है चलिए थैंक्यू थैंक्यू कि अग्यू